सवाल नंबर एक, दुनिया की सबसे महंगी एनिमेटेड फिल्म कौन सी है? दोस्तों, सबसे महंगी एनिमेटेड फिल्म टैंगल्ड है, जिसका बजट 260 मिलियन डॉलर था। दूसरे नंबर पर द लायन किंग है, जिसका बजट 250 मिलियन डॉलर था। सवाल नंबर दो, प्रेगनेंसी के दौरान हाथों में मेहंदी क्यों नहीं लगाना चाहिए? दोस्तों, पुराने समय से ही गर्भवती महिलाओं को मेहंदी लगाने से मना किया जाता है, क्योंकि मेहंदी ठंडी होती है और प्रेगनेंसी के दौरान इसे लगाने पर बच्चे पर इसका कोई नुकसान हो सकता है, इसलिए मना किया जाता है। सवाल नंबर तीन, सेलिब्रिटीज लोग कपड़े कहाँ से खरीदते हैं? दोस्तों, सेलिब्रिटीज भी आम इंसान की तरह ही होते हैं। सेलिब्रिटीज भी मॉल्स और बुटीक्स के ब्रांडेड और महंगे कपड़े खरीदते हैं, लेकिन जब वो किसी फैशन शो या अवार्ड फंक्शन में हिस्सा लेते हैं तब वो अपने कपड़े फैशन डिजाइनर द्वारा बनवाते हैं। सवाल नंबर चार, दुनिया का सबसे महंगा घर कौन सा है? दोस्तों, दुनिया का सबसे महंगा घर लॉस एंजलिस में स्थित 1930 का बेल एयर मैंशन है, जिसकी कीमत 22 करोड़ 50 लाख डॉलर है। वैसे भारत का सबसे महंगा घर मुकेश अंबानी का एंटीलिया है। सवाल नंबर पाँच, इतना दर्द होने के बावजूद लड़कियां वैक्स क्यों करती हैं? दोस्तों, सभी लड़कियों को पता है कि प्रसव पीड़ा दर्दनाक है, फिर भी नौ महीने कष्ट सहकर मां बनने की इच्छा के चलते वह दर्द सहती है। इसी तरह सौंदर्यीकरण और चिकनी त्वचा पाने की इच्छा उन्हें वैक्स का दर्द सहने की हिम्मत देता है। इच्छा ही कष्ट सहने हेतु प्रेरणा देती है। सवाल नंबर छह, अदालत में गीता पर हाथ रखकर कसम क्यों खिलाते हैं? दोस्तों, हिंदू धर्म में गीता को सर्वश्रेष्ठ और पवित्र ग्रंथ माना जाता है। हालांकि ये सिर्फ फिल्मों में दिखाया जाता है, ऐसा रियल में किसी अदालत में नहीं होता। सवाल नंबर सात, जानवरों के डॉक्टर कैसे बनते हैं? दोस्तों, वेटरनरी डॉक्टर बनने के लिए आपके पास वेटरनरी साइंस में डिग्री होना आवश्यक है। इसके लिए आप वेटरनरी साइंस में बैचलर डिग्री कर सकते हैं। इस कोर्स को आप बारहवीं के बाद कर सकते हैं। ये पाँच वर्ष का कोर्स होता है। सवाल नंबर आठ, किस देश में कुत्ते को कार चलाना सिखाया जाता है? दोस्तों, दुनिया में न्यूजीलैंड देश कुत्तों को ड्राइविंग सिखाता है। न्यूजीलैंड में एक एनिमल चैरिटी है जो कुत्तों को कार चलाना सिखाते हैं और उनका मानना है कि एक दिन कुत्ते इंसान से भी अच्छी ड्राइविंग करेंगे। सवाल नंबर नौ, हवाई जहाज के टायर क्यों नहीं फटते? दोस्तों, हवाई जहाज के टायर ट्यूबलेस होते हैं, दूसरे वो समय से पहले ही बदल दिए जाते हैं। उनमें नाइट्रोजन गैस भरी जाती है जो जल्दी गर्म नहीं होती, मगर ऐसा भी नहीं है कि फटते नहीं है, कभी-कभार फट भी जाते हैं। सवाल नंबर दस, वेल्डिंग की आर्क लाइट लगने से आंखें लाल क्यों हो जाती है? दोस्तों, हमारी आंखें एक निर्धारित क्षमता से ज़्यादा यूवी किरणों को बर्दाश्त नहीं कर पाती, इसी वजह से हम सीधे सूरज को नहीं देख पाते और अगर देखते हैं तो आंखों में दर्द और आंखें लाल होने लगती है। सवाल नंबर ग्यारह, हीरा इतना कीमती क्यों होता है? दोस्तों, हीरे पृथ्वी के अंदर काफी गहराई में पाए जाते हैं। हीरा उच्च ताप और कार्बन के दबाव से बनता है। जमीन से निकलने के बाद हीरे को लायक बनाने के लिए घंटों तराशा जाता है और पॉलिश की जाती है, इसलिए इसकी मांग बहुत ज्यादा होती है। सवाल नंबर बारह, एक्यूप्रेशर क्या है और ये कैसे काम करता है? दोस्तों, एक्यूप्रेशर इलाज का एक प्राचीन तरीका है जिनमें शरीर के विभिन्न हिस्सों के महत्वपूर्ण बिंदुओं पर दबाव डालकर बीमारी को ठीक करने की कोशिश की जाती है।
अगर इन दबाव केंद्रों की मालिश की जाए तो शरीर का जो प्रेशर पॉइंट जिस अंग को प्रभावित करता है, उससे जुड़ी बीमारी में इससे राहत मिल सकती है। सवाल नंबर तेरह, बुढ़ापे में बाल सफेद क्यों होते हैं? दोस्तों, बुढ़ापे में उम्र बढ़ने के साथ मेलानिन का प्रोडक्शन कम होने लगता है। मेलानिन तत्व से हमारे बाल काले होते हैं, इसकी मात्रा कम होने से बाल सफेद होने लगते हैं। सवाल नंबर चौदह, यूट्यूब पर टोटल कितने वीडियो है? दोस्तों, यूट्यूब पर रोजाना फाइव बिलियन से भी ज्यादा वीडियो देखे जाते हैं। यूट्यूब हर साल 90 पीबी डाटा स्टोर करता है। यूट्यूब पर हर मिनट 300 घंटे से भी ज्यादा के वीडियो अपलोड होते हैं, इसलिए टोटल वीडियो की संख्या बता पाना मुश्किल है। सवाल नंबर पंद्रह, एक हफ्ते में कितने दिन एक्सरसाइज करनी चाहिए? दोस्तों, स्वस्थ व्यक्ति को एक हफ्ते में कम से कम चार से पाँच दिन कसरत करनी चाहिए, लेकिन अगर आप कामकाजी है और आपको समय नहीं मिलता है या आपकी उम्र पचास से ज्यादा है तो आप दो या तीन दिन एक्सरसाइज करके भी अपने आप को तरोताजा रख सकते हैं। सवाल नंबर सोलह, क्या आरओ का पानी पीने से हड्डियां कमजोर होती है? दोस्तों, आरओ का पानी फिल्टर करने में पानी में उपस्थित जरूरी मिनरल्स, कैल्शियम और मैग्नीशियम नब्बे प्रतिशत से निन्यानवे प्रतिशत तक नष्ट हो जाते हैं, इसलिए हड्डियां कमजोर होने का खतरा होता है। एशिया और यूरोप के कई देश आरओ को पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगा चुके हैं। सवाल नंबर सत्रह, शादी के बाद ज्यादातर लोग मोटे क्यों हो जाते हैं? दोस्तों, शादी के बाद लोग लापरवाह हो जाते हैं। रिश्तेदारों, फंक्शन, रेस्टोरेंट आदि में खाने के लिए बार-बार जाना, शादी के बाद किचन के खाने का मजा मिलना, शादी के बाद दबाव, चिंता आदि कम होना। जो लोग शादी के बाद जितना ज्यादा खुश होते हैं उनके मोटे होने की उतनी ही ज्यादा संभावनाएं होती है। सवाल नंबर अठारह, एरोप्लेन के पायलट की सैलरी कितनी होती है? दोस्तों, एक शुरुआती पायलट की सैलरी कम से कम एक लाख से लेकर ढाई लाख तक होती है। वहीं कमर्शियल पायलट की सैलरी तीन लाख से लेकर दस लाख रुपए तक होती है। पोस्ट के आधार पर सैलरी अलग-अलग होती है। सवाल नंबर उन्नीस, मोरक्को की बकरियों का मल इतना कीमती क्यों होता है? दोस्तों, मोरक्को और अल्जीरिया के कुछ इलाकों में आर्गन नामक एक पेड़ पाया जाता है, जिसके फल खाना ये बकरियां बहुत पसंद करती है। किसान इन बकरियों के मल को इकट्ठा कर उससे बीज निकाल लेते हैं और उसे भूनकर आर्गन का तेल निकालते हैं, जो कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में बहुत महंगा बिकता है। इसके एक लीटर बोतल की कीमत लगभग सत्तर हजार रुपये होती है। सवाल नंबर बीस, एक दिन में कितने बादाम खा सकते हैं? दोस्तों, विशेषज्ञों के अनुसार भारत जैसे गर्म देश में एक दिन में चार से पाँच से ज्यादा बादाम नहीं खाना चाहिए और अगर इसे भिगोकर खाए तो यह ज्यादा लाभकारी होगा। सवाल नंबर इक्कीस, सबसे पहला मोबाइल किस देश में बेचा गया था? दोस्तों, दुनिया का सबसे पहला मोबाइल फोन मोटोरोला कंपनी के इंजीनियर मार्टिन कपूर ने तीन अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को बनाया था। सबसे पहले इस फोन की कीमत लगभग दो लाख रुपए थी, जिसकी बिक्री सबसे पहले अमेरिका में शुरू हुई। सवाल नंबर बाईस, अंतरिक्ष में गोली चलाने पर क्या आवाज आएगी? दोस्तों, स्पेस में मौजूद वैक्यूम की वजह से वहां गन शॉट करने पर कोई आवाज नहीं आएगी, क्योंकि साउंड वेव्स को ट्रैवल करने के लिए कोई ना कोई मीडियम होना चाहिए और वैक्यूम में साउंड वेव्स ट्रैवल नहीं कर पाती, इसलिए स्पेस में बिना आवाज के गोली निकलेगी।
सवाल नंबर तेईस, सफेद बालों को काला करने के लिए क्या करें? दोस्तों, सफेद बालों को काला करने के लिए चाय के पानी का इस्तेमाल करें। हीना और शिकेकाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच नींबू का रस, दही, नारियल का तेल और एक चम्मच रीठा पाउडर मिलाकर पेस्ट बना ले। सवाल नंबर चौबीस, भारत देश के किस राज्य की राष्ट्रभाषा अंग्रेजी है? दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड ऐसे राज्य हैं जिसकी आधिकारिक भाषा अंग्रेजी है। बाकी कई ऐसे राज्य हैं जिसकी एडिशनल भाषा अंग्रेजी है, जैसे तमिलनाडु। सवाल नंबर 25, दुनिया की सबसे बड़ी तोप कौन सी है? दोस्तों, जिसे दुनिया की सबसे बड़ी तोप का दर्जा प्राप्त था वह जयबान तोप। यह जयपुर के किले में रखी गई है। ऐसा बताया जाता है कि इस तोप को जयगढ़ किले में 1720 ईस्वी में स्थापित किया गया था। जयबान तोप को महाराजा सवाई जय सिंह द्वितीय के शासनकाल के दौरान जयगढ़ में निर्मित किया गया था। दोस्तों, अगर आपको भी कुकिंग में इंटरेस्ट है और उनसे जुड़े वीडियोस देखना पसंद है तो हमारे second channel ready to eat with Sarika को ज़रूर विजिट करें, जहां मैं आपको कुकिंग रेसिपीज और फूड के रिव्यूज़ के बारे में जानकारी दूंगी।